सभी स्टूडेंट्स का ओपी सर स्टडी point में हार्दिक रूप से स्वागत है। आज हम past perfect tense के पार्ट टू को पढ़ेंगे। इससे पहले हम पार्ट past perfect tense का पार्ट वन कंप्लीट कर चुके हैं। आपने वो वीडियो ज़रूर देखा होगा और यदि न देखा हो तो पहले वो वीडियो ज़रूर देखें ताकि past perfect tense के बारे में आपकी जो बेसिक जानकारी है वो कंप्लीट हो सके। past perfect tense के पार्ट वन के वीडियो में हमने देखा इसकी क्या पहचान रहती है, एफर्मेटिव सेंटेंस कैसे बनाए जाते हैं, correct form of the verb के सवाल किस प्रकार से हल किए जाते हैं, बिफोर और आफ्टर का प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है, आदि चीज़ों के बारे में हमने उस वीडियो में अध्ययन किया था। यदि आपको यह वीडियो अच्छे से समझना है तो पहले पार्ट वन का वीडियो ज़रूर देखें ताकि ये वीडियो आपको क्लियरली समझ में आ सके। तो सभी बच्चे अपनी नोटबुक और पेन लेकर तैयार रहें। जो भी नोट्स आपके समक्ष दिए गए हैं उनको अपनी कॉपी में नोट करें। आशा है पहले के जो वीडियोस हैं उनमें आए हुए नोट्स को आपने कॉपी में नोट किया होगा और अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से चालू रख रहे होंगे। तो बिना किसी देर किए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक OP sir study point channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके और आप अपनी तैयारी को सुचारू रूप से संचालित रख सके। तो लेट्स बिगिन। आज हम पढ़ने वाले हैं past perfect tense का पार्ट टू, जिसके अंतर्गत हम नेगेटिव सेंटेंस, इंट्रोगेटिव सेंटेंस और नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम नेगेटिव सेंटेंस को देखते हैं। नेगेटिव सेंटेंस यानी कि नकारात्मक वाक्य, इसको कैसे बनाएंगे, क्या इसका स्ट्रक्चर रहेगा, इसको देखते हैं। सबसे पहले हम सब्जेक्ट का यूज़ करेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड और उसके साथ में नॉट का प्रयोग करेंगे और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ होगा और ऑब्जेक्ट का यूज़ होगा। इस प्रकार समस्त चीज़ों को क्रमशः रखते हुए हम वाक्य का निर्माण करेंगे। ठीक है, हैड not का शॉर्ट फॉर्म होता है हैडंट। हैड not का शॉर्ट फॉर्म क्या है? हैडंट, ये भी ध्यान रखिए। ठीक है, एच ए डी एन, फिर एपिस्ट्रोफी का प्रयोग है और टी है हैडंट। तो सब्जेक्ट, हैड नॉट, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट, इस प्रकार से हमें वाक्य का निर्माण करना है।
देखिए उदाहरण द्वारा समझते हैं। सबसे पहले पहला उदाहरण, मैंने यह घर पहले नहीं देखा था। मैंने यह घर पहले नहीं देखा था। तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट आई आएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड और नॉट का प्रयोग, वर्ब की थर्ड फॉर्म सी की थर्ड फॉर्म सीन, ऑब्जेक्ट के रूप में यह घर यानी दिस हाउस, और पहले के लिए आएगा बिफोर। इस प्रकार से होगा I had not seen this house before. दूसरा वाक्य देखते हैं, पुलिस के आने से पूर्व चोर नहीं भाग चुका था। पुलिस के आने से पहले चोर नहीं भाग चुका था। तो सबसे पहले सब्जेक्ट है thief, the thief had not, फिर रन की third form run, run ran run, run away before the police came. यहाँ पर दो वाक्य मिक्स है, जैसा कि पूर्व के वीडियो में हमने देखा था कि एक वाक्य बनेगा वो past perfect tense में बनेगा तो और दूसरा बनेगा पास्ट सिंपल में। तो उसी टाइप का ये उदाहरण है। तो इस प्रकार से हम नेगेटिव सेंटेंस का निर्माण करेंगे। उसके बाद हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस देखते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य दो प्रकार के होते हैं, एक यस नो टाइप वाले और दूसरे डब्ल्यू एच टाइप वाले। यस नो टाइप वाले इंट्रोगेटिव को बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले रखते हैं और past perfect tense की हेल्पिंग वर्ब हैड होती है, तो सबसे पहले हम हैड को रखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट और उसके साथ में प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, डब्ल्यू एच टाइप के इंट्रोगेटिव जब हम बनाएंगे तो सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड रखेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। तो इस प्रकार से हम वाक्य का निर्माण करेंगे। उदाहरण द्वारा समझते हैं। जैसे पहला है, क्या मेरे स्कूल पे पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी? ठीक है, अब देखिए क्या इस प्रश्न का उत्तर हाँ ना में दिया जाना संभव है? बिल्कुल है। तो आप इसका उत्तर हाँ या ना में दे सकते हैं। तो ये यस नो टाइप का इंट्रोगेटिव क्वेश्चन है। तो हेल्पिंग वर्ब आगे आएगी इसमें। सबसे पहले हम हेड का प्रयोग करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट द बेल, फिर third form ring rang rung, rung इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी बजना, Had the bell rung before का प्रयोग हुआ, उसके बाद पास्ट सिंपल का प्रयोग होगा आई रीच्ड टू स्कूल और question mark. Had the bell rung before I reached to school. तो इस प्रकार से ये वाक्य का निर्माण होगा। दूसरा उदाहरण देखते हैं, तुम मैदान में क्यों गए थे? ठीक है, अब इसका उत्तर हम हाँ या ना में नहीं दे सकते, तो ये स्पेसिफिक इसका कोई ना कोई आंसर होगा। तो ये डब्ल्यू एच टाइप का इंट्रोगेटिव क्वेश्चन है। तो इसके निर्माण के लिए सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर क्यों का यूज़ हुआ है तो क्यों के लिए वाई का प्रयोग होगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट आ जाएगा। तो why had you gone in ground, ठीक है, तुम मैदान में क्यों गए थे। तो इस प्रकार से इंट्रोगेटिव सेंटेंस का निर्माण होगा। अंतिम रूप से हम देखते हैं नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस, यानी कि नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य। ये भी दो तरह के होते हैं, yes no type and W H type. ठीक है, यस नो टाइप में वही होगा, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, फिर नॉट आएगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी और ऑब्जेक्ट होगा, और उसके बाद क्वेश्चन मार्क होगा। डब्ल्यू एच टाइप के नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस होंगे, उनमें सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड का यूज़ करेंगे, उसके बाद में हेड का प्रयोग, फिर सब्जेक्ट आएगा, नॉट का प्रयोग होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। ठीक है, वाक्यों के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। जैसे पहला वाक्य है, क्या राम कार्य नहीं कर चुका था? ठीक है, प्रश्न भी है नहीं भी है, तो नेगेटिव इंट्रोगेटिव हुआ। तो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब हैड, फिर सब्जेक्ट आ जाएगा राम, फिर नॉट का प्रयोग होगा, फिर कार्य करना, करने को डू कहते हैं, डू की थर्ड फॉर्म डन हो जाएगी, और कार्य work, had Ram not done work, तो इस प्रकार से वाक्य बना। दूसरा उदाहरण, तुम जयपुर क्यों नहीं गए थे? ठीक है, तुम जयपुर क्यों नहीं गए थे, तो ये डब्ल्यू एच टाइप का प्रश्न है। सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड वाई, फिर हेल्पिंग वर्ब हैड, सब्जेक्ट आ जाएगा यू, फिर नॉट का प्रयोग, फिर गो की third form gone to Jaipur. Why had you not gone to Jaipur. तो इस प्रकार हम नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस की रचना करेंगे। हिंदी के वाक्यों को इंग्लिश में आसानी से ट्रांसलेट कर पाएंगे।
तो यह पीडीएफ का हैंड रिटन नोट्स आपके सामने है। इसको पोज करके देखें और अपनी कॉपी में नोट करें, समझने का प्रयास करें। वीडियो को एक दो बार देखें, पूरी तरह से देखें, धैर्य के साथ, विश्वास के साथ, और अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें, तभी सफलता आप हासिल कर पाएंगे। और tense में जितना ज़्यादा आप वाक्यों का अभ्यास करेंगे, अपनी तरफ से वाक्य बनाएंगे, पहले हिंदी में आप बनाएंगे, फिर उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का प्रयास करेंगे, तो आपके tense एकदम से क्लियर हो जाएंगे और लाइफ में आप कभी नहीं भूलेंगे। तो ये आपका past perfect tense का पार्ट टू और इसी के साथ पार्ट past perfect tense आपका पूर्ण हुआ। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करें और वीडियो को बार बार देखें, दो तीन बार देखें, सारे डाउट्स क्लियर होंगे। और फिर भी कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट डालें, आपकी परेशानी को समा, का समाधान करने का पूरा प्रयास किया जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को पूरा देखें। बीच में स्किप करने से आपका उद्देश्य पूर्ण नहीं होगा। तो अपनी पढ़ाई को जारी रखें। धन्यवाद।